हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil Education Point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात कर रहे हैं class BA part second, subject है home science honours paper third. दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों, हम लोग शुरू करें क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन, आहार चिकित्सा की परिभाषा, इतिहास, महत्व तथा लक्ष्य का वर्णन करें। आहार चिकित्सा की परिभाषा, इतिहास, महत्व तथा लक्ष्य का वर्णन करें। दूसरा क्वेश्चन है, तरल आहार का क्या अर्थ है? रोगी को यह किन परिस्थितियों में दिया जाता है? कितने प्रकार के होते हैं? तरल आहार का क्या अर्थ है? रोगी को यह किन परिस्थितियों में दिया जाता है? इसके कितने प्रकार होते हैं? तीसरा क्वेश्चन है, कोमल आहार का क्या अर्थ है? कोमल आहार का क्या अर्थ है? रोगी को यह किन परिस्थितियों में दिया जाता है? इसके कितने प्रकार होते हैं? कोमल आहार का क्या अर्थ है? रोगी को यह किन परिस्थितियों में दिया जाता है? इसके कितने प्रकार होते हैं? चौथा क्वेश्चन, अपने शयन कक्ष की योजना बनाते समय किन किन बातों को ध्यान में रखेंगी? अपने शयन कक्ष की योजना बनाते समय किन किन बातों को ध्यान में रखेंगी? पांचवा क्वेश्चन है, पारिवारिक बजट को परिभाषित करें। पारिवारिक बजट को परिभाषित करें। पारिवारिक बजट के विभिन्न प्रकारों एवं महत्व को बतावें। पारिवारिक बजट को परिभाषित करें। पारिवारिक बजट के विभिन्न प्रकारों एवं महत्व को बतावें। छठा क्वेश्चन है, फर्नीचर के विभिन्न प्रकारों का वर्णन करें। फर्नीचर के विभिन्न प्रकारों का वर्णन करें। सातवां क्वेश्चन है, गृह प्रबंध की अवधारणा की विवेचना करें। गृह प्रबंध की अवधारणा की विवेचना करें। गृह प्रबंध में मूल्य, लक्ष्य एवं स्तर को समझावें। गृह प्रबंध की अवधारणा की विवेचना करें। गृह प्रबंध में मूल्य, लक्ष्य एवं स्तर को समझावें। आठवां क्वेश्चन है, उपभोक्ता संरक्षण नियम पर एक संक्षिप्त निबंध लिखें। उपभोक्ता संरक्षण नियम पर एक संक्षिप्त निबंध लिखें।
नौवां नंबर है, एक सुगृहिणी के गुणों की व्याख्या करें। एक सुगृहिणी के गुणों की व्याख्या करें। दसवां क्वेश्चन है, अंतःसज्जा में रंगों के महत्व का वर्णन करें। अंतःसज्जा में रंगों के महत्व का वर्णन करें। ग्यारहवां क्वेश्चन है, गृह व्यवस्था के सिद्धांत एवं महत्व का वर्णन करें। गृह व्यवस्था के सिद्धांत एवं महत्व का वर्णन करें। बारहवां क्वेश्चन है, आप अपने लिए एक फर्नीचर खरीदते समय किन किन बातों को ध्यान में रखेंगी? आप अपने लिए एक फर्नीचर खरीदते समय किन किन बातों को ध्यान में रखेंगी? तेरहवां क्वेश्चन है, सफाई पर एक निबंध लिखें। सफाई पर एक निबंध लिखें। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।